नमस्कार, मैं Dr Shradha Vasisht आपका Sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो के माध्यम से Patrachar Vidyalaya से संबंधित जानकारी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। आज से पहले मैं कभी भी आपके लिए Patrachar Vidyalaya से संबंधित जानकारी नहीं लाई थी। बहुत से सवाल आ रहे थे जिसमें मुझसे Patrachar Vidyalaya से संबंधित जानकारी पर आधारित वीडियो बनाने के लिए कहा जा रहा था, तो आपके कमेंट्स के आधार पर मैंने यह निश्चय लिया है, यह मैंने डिसाइड किया है कि अब से Patrachar Vidyalaya पर आधारित वीडियो भी मैं आपके लिए लेकर आऊँगी। जब भी Doe इस संबंध में कोई महत्वपूर्ण घोषणा करेगा या फिर इस संबंध में मुझे कोई महत्वपूर्ण जानकारी पता चलेगी, मैं आपके लिए वीडियो के माध्यम से तुरंत लेकर आ जाऊंगी। तो Patrachar Vidyalaya पर आधारित मेरी पहली वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत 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 ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी जो कि संबंधित है DOE के द्वारा जारी की गई एक नोटिफिकेशन पर। जी हाँ, DOE ने 13 जुलाई को जारी करी है एक नोटिफिकेशन जिसमें DOE ने यह कहा है कि इस कोरोना काल में कक्षा 9वीं की वार्षिक परीक्षाएं और कक्षा 11वीं की वार्षिक परीक्षाएं करवा पाना संभव नहीं है। इसीलिए हम ये फैसला ले रहे हैं कि वह सभी विद्यार्थी जो कक्षा 9वीं में है और कक्षा 11वीं में है उन्हें प्रमोट किया जाता है, यानी कि बिना परीक्षाएं दिए, बिना एग्जाम्स कंडक्ट हुए क्लास 9 के स्टूडेंट्स अब क्लास 10th में पहुंच गए हैं और क्लास 11th के स्टूडेंट्स अब क्लास 12th में पहुंच गए हैं। जी हाँ, वजह आप सभी जानते हैं, कोरोना काल है, बच्चों का स्वास्थ्य ज़्यादा ज़रूरी है सभी के लिए, स्कूल वालों के लिए भी और अभिभावकों के लिए भी। तो सबके भले को ध्यान में रखते हुए, बच्चों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए, टीचर्स के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए, उनके परिवारों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए यह महत्वपूर्ण फैसला लिया गया है। क्या कहा गया इस नोटिफिकेशन में, मैं जल्दी से आपको पढ़कर भी बता देती हूँ। All the directly admitted students of Patrachar Vidyalaya in class 9th and 11th for the session 2021 are hereby promoted to the next higher class, that is 10th and 12th respectively, due to the spread of pandemic, and their examination for the session 2021 could not be conducted. These students will be issued the promotion letter from the Patrachar Vidyalaya as and when it will be intimated. This issue with the prior approval of the competent authority, that is worthy Director of Education, vide UO number dated. तो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। यह पहली बार Patrachar Vidyalaya से संबंधित मैं जानकारी आपके लिए लेकर आई हूँ और आपसे वादा करती हूँ कि आने वाले समय में Patrachar Vidyalaya से संबंधित जानकारी आपके लिए लाती रहूंगी। अब मुझे Dr Shradha Vasisht का इजाजत दीजिए। नमस्कार।